तो बच्चों, लॉर्ड वारेन हेस्टिंग के बारे में पिछली क्लास में स्टार्ट किया था, किस तरह लॉर्ड वारेन हेस्टिंग भारत आया था। तो लॉर्ड वारेन हेस्टिंग्स 1772 से 1785 तक था ये। तो यदि आप देखें तो लॉर्ड वारेन हेस्टिंग्स यह 1772 से 1774 तक गवर्नर ऑफ बंगाल के रूप में था। तो बच्चों, यह बंगाल का गवर्नर बन के आया था, बंगाल का गवर्नर बनकर आया था। लेकिन आप सभी जानते हैं कि बाद में इसको बंगाल का गवर्नर-जनरल बनाया गया था, है ना। रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा इसे बंगाल का गवर्नर-जनरल बनाया गया था। 1773 में रेगुलेटिंग एक्ट आया था। रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा इसको बंगाल का फर्स्ट गवर्नर-जनरल बना दिया गया था। तो इस तरह से अगर आप देखें तो 1774 से लेकर 1774 से लेकर 1785 तक यह बंगाल का पहला गवर्नर-जनरल था। देखिए दोनों में अंतर है। पहले तीन गवर्नर आते थे, बंगाल का गवर्नर, मद्रास का गवर्नर, बॉम्बे का गवर्नर। लेकिन 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा बंगाल के गवर्नर को बंगाल का गवर्नर-जनरल बना दिया, बंबई तथा मद्रास के गवर्नर्स को बंगाल के गवर्नर-जनरल के नियंत्रण में कर दिया। तो इस तरह से बंगाल के गवर्नर को गवर्नर-जनरल बना दिया, बंबई मद्रास के गवर्नर ही रह गए, उनको बंगाल के गवर्नर-जनरल के अंडर में कर दिया। यह कैसे हुआ? 1773 में रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा। अब देखिए 1773 में रेगुलेटिंग एक्ट क्यों आया? दरअसल ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का व्यापार भारत में घाटे में चल रहा था। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने ब्रिटिश सरकार से, ब्रिटिश गवर्नमेंट से लोन मांगा। ब्रिटिश गवर्नमेंट ने लोन देने का वायदा किया कि ठीक है हम लोन देंगे, लेकिन हमारी कुछ कंडीशंस हैं जो कंपनी को इंप्लीमेंट करना पड़ेगा। वो कंडीशंस इस 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के अंडर में ब्रिटिश गवर्नमेंट ने बनाकर ब्रिटिश कंपनी पर थोपा।
तो कंपनी को लोन देने के लिए ब्रिटिश गवर्नमेंट तैयार हो गई, लेकिन ब्रिटिश गवर्नमेंट ने कहा हमारी कुछ शर्तें आप कंपनी के लिए इंप्लीमेंट करें जिससे कि फ्यूचर में ब्रिटिश कंपनी का व्यापार लॉस में ना जाए, अन्यथा ब्रिटिश गवर्नमेंट का भी नुकसान होता था। चूँकि ब्रिटिश कंपनी इंडिया में व्यापार से जो प्रॉफिट कमाती थी उस प्रॉफिट का 25% ब्रिटिश कंपनी ब्रिटिश गवर्नमेंट को देती थी। तो आई थिंक आप समझ गए होंगे इस बात को। इसलिए जब आया तो गवर्नर ऑफ बंगाल के रूप में आया, या गवर्नर ऑफ बंगाल के रूप में कह सकते हैं, या फिर गवर्नर ऑफ फोर्ट विलियम भी कह सकते हैं। लेकिन इस एक्ट के द्वारा बंगाल का नहीं बल्कि गवर्नर-जनरल ऑफ बंगाल कहलाया। तो गवर्नर, गवर्नर-जनरल में यही अंतर है। आइए आगे चलते हैं और फिर आपको इसके आगे की बातें बताते हैं। तो बच्चों लॉर्ड वारेन हेस्टिंग्स बेहद इंपॉर्टेंट है ये। इसके शासनकाल में हमने आपको कई बातें बताई। 1772 में वारेन हेस्टिंग्स ने क्लाइव के द्वारा शुरू किए गए द्वैध शासन प्रणाली को समाप्त कर दिया। द्वैध शासन प्रणाली के स्थान पर भू राजस्व कर की बिडिंग सिस्टम को इंप्लीमेंट किया था, नीलामी प्रथा को लागू किया था, जिसको हम चर्चा कर चुके हैं, लेकिन फिर भी एक बार बता देते हैं। 1772 में Warren Hastings removed dual government system, बंगाल में द्वैध शासन प्रणाली को हटा दिया। तो बच्चों बंगाल में द्वैध शासन प्रणाली को हटा दिया, बंगाल में द्वैध शासन प्रणाली को समाप्त कर दिया ना। वारेन हेस्टिंग्स ने बंगाल के द्वैध शासन प्रणाली को समाप्त कर दिया। बंगाल के द्वैध शासन प्रणाली को इसने समाप्त कर दिया। अब द्वैध के स्थान पर इसने क्या स्टार्ट किया बच्चों, आप सभी जानते हैं द्वैध के स्थान पर इसने क्या स्टार्ट किया, आप सबको पता है। इसने द्वैध के स्थान पर 1772 में बिडिंग सिस्टम स्टार्ट किया था। Bidding system of land tax revenue, भू राजस्व कर की नीलामी प्रथा को स्टार्ट किया था। भू राजस्व कर की नीलामी प्रथा स्टार्ट किया था, जिसके बारे में आपको बताया था कि इस प्रथा के द्वारा कॉन्ट्रैक्टर, ठेकेदार आते थे, ऊंची ऊंची बोलियां लगाते थे। जो हाईएस्ट बिडर होता था, जो उच्च बिडर होता था, उसे उस क्षेत्र की दीवानी दे दिया जाता था। तो बच्चों इस तरह से 1772 में द्वैध को हटा करके भू राजस्व कर की नीलामी प्रथा को स्टार्ट किया था। एक बार एक कॉन्ट्रैक्टर, एक ठेकेदार बोली लगाने के बाद वह उस क्षेत्र पर 5 वर्ष तक रहता था। लेकिन वारेन हेस्टिंग्स ने देखा कि एक कॉन्ट्रैक्टर, एक ठेकेदार एक जमींदारी पर 5 वर्ष रहता था तो बड़ा मुनाफा कमाता था, इसलिए एक टर्म कंप्लीट किया, यानी 1772 से 1777 तक कंप्लीट होने के बाद 1777 से 5 इयर्स के स्थान पर एनुअल बिडिंग कर दिया गया था। तो बच्चों ध्यान रखिएगा, एक टर्म 5 साल का था, अगली बार 1777 से वारेन हेस्टिंग्स ने इसको एनुअल कॉन्ट्रैक्ट कर दिया था। तो यह सिस्टम बेहद इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा आपको बताएं, वारेन हेस्टिंग्स ने ब्रिटिश कंपनी के द्वैध शासन प्रणाली के अंडर में जो दो दीवान थे, टू दीवान्स, इनको हटा दिया। रजा खान एवं राजा सिताब राय, ये दोनों दीवान थे। इन दोनों दीवानों को वारेन हेस्टिंग्स ने हटा दिया, इनको अरेस्ट कर लिया था, अरेस्ट करके इन पर मुकदमा चलाया था। तो यही दो दीवान थे, किसके अंडर में? ब्रिटिश कंपनी के लिए काम करते थे। राजा सिताब राय बंगाल, राजा सिताब राय बिहार उड़ीसा के दीवान थे। मोहम्मद रजा खान, रजा खान बंगाल के थे। इनको पद से हटा दिया और इनको गिरफ्तार कर लिया गया। इनको गिरफ्तार करने के बाद इन पर मुकदमा भी चलाया गया था। So this is very important point. और बच्चों, वारेन हेस्टिंग्स ने ब्रिटिश कंपनी के राजस्व को ठीक करने के लिए, चूंकि ब्रिटिश कंपनी का व्यापार घाटे में चल रहा था, राजस्व को ठीक करने के लिए वारेन हेस्टिंग्स ने बंगाल के नवाब, बंगाल के नवाब की पेंशन कम कर दिया। अर्थात बंगाल के नवाब मीर जाफर की विधवा मुन्नी बेगम को 32 लाख सालाना पेंशन मिलता था।
वारेन हेस्टिंग्स ने बंगाल के नवाब मीर जाफर की विधवा मुन्नी बेगम की पेंशन घटा करके 32 लाख के स्थान पर 16 लाख कर दिया। 32 के स्थान पर 16 यानी आधा कर दिया। और आपको बताएं कि मुगल किंग शालम सेकेंड को 26 लाख सालाना पेंशन मिलता था। 26 लाख पेंशन को वारेन हेस्टिंग्स ने समाप्त कर दिया, जिससे कि ब्रिटिश कंपनी के राजस्व काफी अच्छा हो गया। इसके अलावा British East India company, British East India company ने, ब्रिटिश कंपनी ने अपना ट्रेजरी मुर्शिदाबाद से शिफ्ट करके कलकत्ता लाया। ब्रिटिश कंपनी का पहले राजकोष जो था बच्चों मुर्शिदाबाद में था, उस ट्रेजरी को शिफ्ट कर कलकत्ता लाया, यानी राजकोष को शिफ्ट करके मुर्शिदाबाद से कलकत्ता लाया गया गया। और एक बोर्ड ऑफ रेवेन्यू का गठन किया गया था। याद रखिएगा, बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की स्थापना कलकत्ता में पहली बार वारेन हेस्टिंग्स ने किया था। रेवेन्यू यानी राजस्व बोर्ड की स्थापना भी किया था इसने। तो ये पॉइंट्स जो आपको बता रहे हैं आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। आइए देखते हैं ये जो आपको बताए हैं क्या क्या बताए हैं। पेंशन ऑफ मुन्नी बेगम, ये थी विडो ऑफ मीर जाफर। अच्छा, कहीं कहीं ऐसा भी दिया होता है बंगाल के नवाब की पेंशन घटा करके 32 से 16 कर दिया, तो गलत नहीं है। तो मुन्नी बेगम इसकी पेंशन 16 लाख कर दिया बच्चों प्रतिवर्ष। पहले कितना था? 32 लाख प्रतिवर्ष इसको दिया जाता था। पहले इसको 32 लाख रुपया सालाना दिया जाता था। पेंशन कम कर दिया। तो पेंशन का मतलब तो आप जानते हैं, अर्थात जब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने बंगाल पर कब्जा कर लिया, लॉर्ड क्लाइव ने बंगाल पर अधिकार कर लिया, तो बंगाल अपने अंडर में जब कर लिया तो पेंशन दिया था। किसको पेंशन दिया था? बंगाल के नवाब को। बंगाल का नवाब कौन था उस समय? नजीमुद्दौला था। लेकिन नजीमुद्दौला को नहीं दिया, बल्कि नजीमुद्दौला की मदर मुन्नी बेगम को दिया। मुन्नी बेगम मीर जाफर की विधवा थी, तो इसलिए इसकी पेंशन 32 से कम करके 16 लाख कर दिया गया, जिससे कि ब्रिटिश कंपनी के राजस्व में कुछ इंक्रीमेंट हुआ। और pension of Mughal king, pension of Mughal king मुगल किंग इस समय वही था बच्चों, शालम सेकंड ही था ना 1772 में। तो शालम सेकंड, इसको 26 लाख रुपया सालाना पेंशन मिलता था। इस पेंशन को खत्म कर दिया, पेंशन समाप्त कर दिया। तो एक तरफ 26 लाख बचाया, एक तरफ 16 लाख बचाया, लगभग कितना, तो लगभग बच्चे चौंतीस छत्तीस लाख रुपया बचाया था, है ना। सोलह दूना बत्तीस और बत्तीस चार छत्तीस, सैंतीस अड़तीस उनतालीस चालीस इकतालीस, बयालीस लाख रुपया बचाया ना, नहीं बयालीस नहीं, कम ही होगा, बत्तीस लाख के आसपास बचाया। चलिए, तो ये, ये भी राजस्व में बढ़ोतरी किया। और दूसरी बात, treasury, treasury of British East India Company shifted from Murshidabad to Calcutta, यानी राजकोष को, राजकोष ब्रिटिश कंपनी के राजकोष को मुर्शिदाबाद से कलकत्ता स्थानांतरित कर दिया। ये भी एक पॉइंट है बच्चे, बेहद इंपॉर्टेंट। तो ट्रेजरी को शिफ्ट करके, राजकोष को शिफ्ट करके मुर्शिदाबाद से कलकत्ता ले गया था, यह भी एक बेहद इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और आपको बताएँ, बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की स्थापना कलकत्ता में किया गया, board of revenue at Calcutta. बच्चों कलकत्ता में एक राजस्व बोर्ड, एक राजस्व बोर्ड की स्थापना किया। So this is also very important point. चूँकि ब्रिटिश कंपनी द्वैध शासन प्रणाली हटा दिया था, द्वैध शासन प्रणाली हटाने के बाद ब्रिटिश कंपनी ने अपना राजस्व बोर्ड बनाया। इस राजस्व बोर्ड में वाइसरॉय की काउंसिल के सद-, गवर्नर-जनरल की काउंसिल के सदस्य भी होते थे। अभी गवर्नर-जनरल होगा बच्चे, वाइसरॉय नहीं होगा। तो गवर्नर-जनरल की परिषद के सदस्य भी रेवेन्यू बोर्ड के सदस्य होते थे, मेंबर होते थे। तो आई थिंक इतना पॉइंट क्लियर हो गया होगा।
अब हम आपको लिए चलते हैं आगे की तरफ और बताते हैं कि रेगुलेटिंग एक्ट 1773 में वारेन हेस्टिंग्स के समय में आया था। वैसे बच्चों, ब्रिटिश कंपनी के लिए 20-20 साल के बाद रेगुलेटिंग एक्ट प्रारंभ किया गया था। पाँच रेगुलेटिंग एक्ट आए थे, जिनको चार्टर एक्ट भी कहते हैं, चार्टर एक्ट भी कहते हैं, चार्टर कानून। पहला चार्टर एक्ट 1773 में आया, इसे रेगुलेटिंग एक्ट के नाम से भी जानते हैं, इसे रेगुलेटिंग एक्ट के नाम से भी जानते हैं। दूसरा चार्टर एक्ट 1793 में आया, तीसरा चार्टर एक्ट 1813 में आया, चौथा चार्टर एक्ट 1833 में आया, अंतिम और पांचवां 1853 में आया था। तो बच्चों ये पाँच चार्टर एक्ट्स आए थे। ब्रिटिश कंपनी को इस चार्टर एक्ट के हिसाब से इंडिया में अपने व्यापार और प्रशासन पर काम करना पड़ता था। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का यह चार्टर एक्ट ब्रिटिश कंपनी के बोर्ड ऑफ कंट्रोल के डायरेक्टर्स तैयार करते थे, जिसे ब्रिटिश संसद से सहमति लेना पड़ता था और देन उसके बाद उसको इंडिया भेजा जाता था, जिस पर 20 वर्षों तक काम होता था। चार्ट से चार्टर बना है, तो चार्टर एक्ट में तमाम कंपनी को इंडिया में काम करने के प्रावधान होते थे। उन प्रावधानों के हिसाब से, उन रेजोल्यूशन के हिसाब से इंडिया में कार्य करना पड़ता था। तो पहला रेगुलेटिंग एक्ट कहलाता बच्चों, पहला चार्टर एक्ट को रेगुलेटिंग एक्ट कहते हैं, क्योंकि 20-20 साल में रेगुलेट किया जाएगा। हाँ, कुछ कमियाँ हैं तो बीच में उस पर सुधार करने के लिए तमाम छोटे मोटे एक्ट आ जाते थे, जैसे रेगुलेटिंग एक्ट तो लाया गया, लेकिन आप जानते हैं रेगुलेटिंग एक्ट में कई कमियाँ थी। तो रेगुलेटिंग एक्ट की उन कमियों में सुधार के लिए, रेगुलेटिंग एक्ट की इन कमियों में सुधार के लिए आप जानते हैं पिट्स इंडिया एक्ट आया था, और उससे पहले एक और एक्ट आया था 1781 में। उस एक्ट के द्वारा रेगुलेटिंग एक्ट की कमियों को दूर किया गया था। तो आइए देखते हैं। तो चार्टर एक्ट तो है ही है, लेकिन पहला चार्टर एक्ट 1773 में, जिसको आप पढ़ सकते हैं रेगुलेटिंग एक्ट के नाम से, तो रेगुलेटिंग एक्ट के नाम से आप इसको पढ़ सकते हैं। तमाम प्रावधान थे जिसे आपको देखना होगा। तो 1773 के इस रेगुलेटिंग एक्ट की कुछ खास फीचर आपको बताते हैं। पहला यही था, गवर्नर ऑफ बंगाल was appointed the Governor General of Bengal. ये पहला प्रावधान है इसमें। बंगाल के गवर्नर को बंगाल का गवर्नर-जनरल नियुक्त किया गया। यह पहला प्रावधान है, ठीक है। दूसरा प्रावधान इसमें था बच्चों, governors of Bombay, Bombay and Madras, governors of Bombay and Madras were put under the Governor General of Bengal. यह इसका दूसरा प्रावधान था। बंबई एवं मद्रास के गवर्नरों को बंगाल के गवर्नर-जनरल, बंगाल के गवर्नर-जनरल के अधीन कर दिया। तो यह इसका दूसरा प्रावधान था। तो ये बेहद इंपॉर्टेंट पॉइंट था क्योंकि रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा पावर को बच्चे सेंट्रलाइज्ड किया गया था। और तीसरा प्रावधान क्या था इसके द्वारा, रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा तीसरा प्रावधान आप देख लें। Four members were appointed, four members were appointed in the council of Governor General of Bengal. So this is also very important point. यानी बंगाल के गवर्नर-जनरल, बंगाल के गवर्नर-जनरल की परिषद में चार सदस्य नियुक्त किए गए थे।
ध्यान रखें, गवर्नर-जनरल की एक परिषद बनाई गई, काउंसिल, जिसमें चार सदस्य अपॉइंट किए गए थे। Four members were appointed in the council of governor general of Bengal. यानी गवर्नर-जनरल ऑफ बंगाल अब मनमानी नहीं कर सकता था, अपनी काउंसिल के निर्णय को उसे मानना अनिवार्य था, काउंसिल का डिसीजन उसको लेना पड़ता था। अच्छा, काउंसिल किसी भी मैटर पर इंडिया में डिसीजन ले सकती थी, जिसको बंबई के गवर्नर को मानना पड़ता था, मद्रास के गवर्नर को मानना पड़ता था। कुल मिला के पावर बंगाल के गवर्नर-जनरल के अधीन कर दिया गया था। यानी कोशिश यही किया गया कि जैसे पहले तीन गवर्नर आते थे, बंगाल का गवर्नर, मद्रास का गवर्नर, बॉम्बे का गवर्नर, तीनों अपने अपने प्रेसिडेंसी में, अपने अपने प्रेसिडेंसी में अपने अकॉर्डिंग टू काम कर सकते थे। लेकिन अब रेग्युलेटिंग एक्ट के द्वारा ब्रिटिश कंपनी के पावर को सेंट्रलाइज्ड कर दिया, यानी एक गवर्नर-जनरल, बाकी दो गवर्नर, गवर्नर-जनरल की एक परिषद, उस परिषद के निर्णय को बंबई और ग-, बम-, बंबई और मद्रास के गवर्नरों को मानना पड़ता था। तो यह भी बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। लेकिन आपको बताएँ बच्चों, चार सदस्यों में से जब अपॉइंट किए गए उनमें से तीन सदस्य वो इंग्लैंड से आए और एक सदस्य जब अपॉइंट किया गया तो वह इंडिया में था, वारेन हेस्टिंग्स का खास आदमी था, उसका नाम बारवेल था। वो हर अच्छे बुरे काम में वारेन हेस्टिंग्स का सपोर्ट करता था। लेकिन जो तीन सदस्य इंग्लैंड से आए उसमें Clavering, Monson, Francis, Clavering, Monson, Francis, तीन सदस्य इंग्लैंड से इंडिया भेजे गए। चौथा सदस्य बारवेल जब अपॉइंट किया गया तो वो इंडिया में था, वारेन हेस्टिंग्स का राइट हैंड था, वारेन हेस्टिंग्स का हर अच्छे बुरे कदम पर साथ देता था। लेकिन जब वो तीनों सदस्य बॉम्बे में लैंड किए तो उन तीनों सदस्यों का उचित स्वागत नहीं किया गया। वे तीनों सदस्य अपने आप को गवर्नर-जनरल से कम नहीं मानते थे। तो जब तीनों बॉम्बे में लैंड हुए तो वो चाहते थे कि उन तीनों का स्वागत करने के लिए कलकत्ता से चलकर वारेन हेस्टिंग्स स्वयं आए, उनका स्वागत करे, उनको रिसीव करे। ऐसा नहीं किया, अपने किसी रिप्रेजेंटेटिव को वारेन हेस्टिंग्स ने भेजकर उनको रिसीव करवाया। अच्छा, जब कोई गवर्नर या गवर्नर-जनरल आता था तो उसको इक्कीस तोपों की सलामी दी जाती थी, लेकिन इन तीनों सदस्यों को चौदह तोपों की सलामी दिया गया। इस बात का भी वो बुरा मान गए। इसलिए जैसे ही वो इंडिया पहुँचे और काउंसिल को ज्वाइन किया, बंगाल में काउंसिल को ज्वाइन किया, उन तीनों ने इकट्ठा होकर वारेन हेस्टिंग्स का काउंसिल में विरोध करने लगे, हर एक कदम पर प्रोटेस्ट करने लगे, जिसका रिजल्ट यह निकला कि वारेन हेस्टिंग्स कोई निर्णय नहीं ले पा रहा था। एक समय तो ऐसा आया बच्चे कि वारेन हेस्टिंग्स अपनी काउंसिल में उसकी मेजोरिटी थी नहीं, चूंकि मेजोरिटी के आधार पर कोई निर्णय लिया जाएगा, तीन जो इंग्लैंड से आए वे तीनों इकट्ठा हो गए, हर कदम पर इसका प्रोटेस्ट करने लगे। केवल एक ही वारेन हेस्टिंग का साथ देता था, तो वारेन हेस्टिंग प्लस एक दो में हो जाते थे, ये तीन थे, तीनों की मेजोरिटी हो जाती। कोई भी विधेयक लाते उसको इस कैंसिल कर देते तीनों। वारेन हेस्टिंग बहुत परेशान हो गया था, इतना फ्रस्ट्रेट हो गया था कि काम ही नहीं कर पा रहा था। एक बार तो ऐसा भी हुआ कि वारेन हेस्टिंग ने अपने इंग्लैंड में रिप्रेजेंटेटिव को लिख दिया कि वह उसका इस्तीफा दे दे, लेकिन उसी बीच क्लेवरिंग का देहांत हो गया। क्लेवरिंग मर गया, दो दो से कॉमन रह गए। और अगले ही साल फ्रांसिस भी मर गया, अगले ही साल मॉनसन मर गया, फ्रांसिस नहीं, क्लेवरिंग मर गया, फिर मॉनसन मर गया, तो दो मर गए तो एक बचा, और एक और एक जो बचा फ्रांसिस बचा। फ्रांसिस और वारेन हेस्टिंग के बीच में ड्यूएल फाइट हुआ, द्वंद्व युद्ध हुआ। वारेन हेस्टिंग की गोली से फ्रांसिस घायल होकर इंग्लैंड भाग गया था। बाद में जो सदस्य आए काउंसिल में, वारेन हेस्टिंग उनके साथ बना के रखा। तो कुल मिला के वारेन हेस्टिंग और काउंसिल में अनबन थी। तो चार में तीन इकट्ठा हो गए थे बच्चों, क्लेवरिंग, मॉनसन, फ्रांसिस, यह तीनों इकट्ठा थे, एक रहते थे, क्योंकि ये देखा कि इनका उचित स्वागत इंडिया में वारेन हेस्टिंग नहीं किया, जबकि बारबेल यह भी अंग्रेज था, लेकिन जब अपॉइंट किया गया तो इंडिया में था, यही वारेन हेस्टिंग का साथ देता था। तो ये चार सदस्य वारेन हेस्टिंग के काउंसिल में अपॉइंट किए गए, तीनों इकट्ठा होके वारेन हेस्टिंग का हर कदम पर प्रोटेस्ट किया था, कोई कानून बनने ही नहीं देता था, हर मामले पर अरंगे फिट करते थे। <clears throat> तो बच्चे, रेगुलेटिंग एक्ट में पहली बार बंगाल में एक काउंसिल बनाई गई, ये चार सदस्य उसमें अपॉइंट किए गए। और बच्चे एक पॉइंट और देखिए, तीसरे के बाद चौथा पॉइंट क्या था, 1773 अथवा कहीं कहीं 1774 में कैलकाटा सुप्रीम कोर्ट का गठन किया गया था। Calcutta Supreme Court established regulating act के द्वारा कलकत्ता में सर्वोच्च अदालत का गठन किया गया था। कलकत्ता सर्वोच्च अदालत, सर्वोच्च अदालत की स्थापना रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा कलकत्ता में सर्वोच्च अदालत का गठन किया गया। अर्थात तीनों प्रेसिडेंसी में, कैलकाटा, बॉम्बे, मद्रास, तीनों प्रेसिडेंसी में यदि कोई डिस्प्यूट होगा, विवाद होगा, तो उसका सोल्यूशन सुप्रीम कोर्ट में किया जाएगा। तो बच्चे कलकत्ता सुप्रीम कोर्ट में निर्णय लिया जाएगा, लेकिन जब तीनों प्रेसिडेंसी में कोई विवाद होगा तब।
अन्यथा बंगाल के लिए सदर दीवानी अदालत, सदर निजामत अदालत, ऐसे ही अदालतें बंबई और मद्रास के लिए थी। लेकिन तीनों प्रेसिडेंसी में कोई डिस्प्यूट होगा तब यह निर्णय लेगी। इसका पहला चीफ जस्टिस अगर आपसे पूछा जाए, first chief justice, first chief justice Elijah Impey को बनाया गया था। एलिजाह इम्पे यह प्रथम चीफ जस्टिस था इसका। इसके अलावा तीन अन्य जज भी थे। तो बच्चे सुप्रीम कोर्ट तो स्थापित कर दिया गया, लेकिन क्या-क्या काम सुप्रीम कोर्ट करेगी, क्या-क्या काम गवर्नर-जनरल करेगा, यह अलग नहीं किया गया। जहां मोड में आता सुप्रीम कोर्ट काम कर बैठती, जहां मोड में आता वारेन हेस्टिंग गवर्नर-जनरल काम कर बैठता। ऐसा ही एक मुद्दा आ गया, वो था काजी जुर्राह का केस। काजी जुर्राह के अगेंस्ट में सुप्रीम कोर्ट में रिट फाइल कर दिया कि काजी जुर्राह ये वारेन हेस्टिंग का आदमी है और बिडिंग सिस्टम में वारेन हेस्टिंग्स ने काजी जुर्राह के माध्यम से कई कॉन्ट्रैक्ट अपने लिए अलॉट करवा लिया है। <clears throat> तो काजी जुर्राह के खिलाफ रिट फाइल किया गया, तो काजी जुर्राह को पकड़वाने के लिए सुप्रीम कोर्ट की फोर्स जाने लगी, तो वारेन हेस्टिंग को पता चल गया। वारेन हेस्टिंग को जब पता लग गया तो वारेन हेस्टिंग ने क्या किया, अपने फोर्स को भेज करके काजी जुर्राह को पकड़वा लिया। इसलिए सुप्रीम कोर्ट क्या काम करेगी, वारेन हेस्टिंग का कहां तक काम होगा, इसमें डिसाइड नहीं हुआ था। तो जहां मोड में आता सुप्रीम कोर्ट काम कर बैठती, जहां मोड में आता वारेन हेस्टिंग काम कर बैठता। अक्सर सुप्रीम कोर्ट और वारेन हेस्टिंग यानी गवर्नर-जनरल लड़ बैठते थे। तो पावर को लेकर क्षेत्राधिकार यानी ज्यूरिसडिक्शन को अलग नहीं किया गया था, यह भी एक विवाद था। <clears throat> एक और ऐसा केस आ गया 1775 में, नंद कुमार का केस था बच्चे, नंद कुमार का केस। नंद कुमार बंगाल का एक प्रेस्टिजियस ब्राह्मण था। नंद कुमार ने क्या किया, वह वारेन हेस्टिंग्स के अगेंस्ट इन तीनों सदस्यों को वारेन हेस्टिंग के खिलाफ कुछ बताने वाला था। वारेन हेस्टिंग का भेद पोल खोलने वाला था। वारेन हेस्टिंग को पता चल गया कि नंद कुमार उसके अगेंस्ट में जाकर इन तीनों सदस्यों को उसकी सारी पोल खोल देगा। नंद कुमार के अगेंस्ट में सुप्रीम कोर्ट में रिट फाइल कर दिया, वारेन हेस्टिंग्स ने करवा दिया। और सुप्रीम कोर्ट में रिट केस किस चीज का फाइल किया कि नंद कुमार फॉर्जरी किया है, यानी जालसाजी का मुकदमा चलवा दिया। जालसाजी के मुकदमे में नंद कुमार को फांसी पर लटका दिया गया। वैसे इंडिया में जालसाजी के मामले में फांसी नहीं हो सकता था, इंग्लैंड के कानून में जालसाजी पर फांसी हो सकता था, बट इंडिया में ऐसा प्रावधान नहीं था। लेकिन वारेन हेस्टिंग का दोस्त था सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश एलिजाह इम्पे, इसने जल्दी जल्दी में उसको फर्जरी मामले में फांसी दे दिया गया था। तो ऐसे काम होता था।
तो एक तरफ तो सुप्रीम कोर्ट वारेन हेस्टिंग में नहीं बनती थी, दूसरी तरफ जब इसका दोस्त था तो उस समय वारेन हेस्टिंग अपने हिसाब से काम करवा लेता था। तो बड़ी समस्या थी बच्चों। वैसे आपको बताएं कि वारेन हेस्टिंग जब वापस इंग्लैंड गया, जब वापस इंग्लैंड गया तो अठारह सौ सतासी में, eighteen eighty seven, सत्रह सौ सतासी में, सॉरी, 1787 में वारेन हेस्टिंग के खिलाफ ब्रिटिश पार्लियामेंट में इंपीचमेंट चला था। इंपीचमेंट के इसके खिलाफ तीन केसेस थे। एक केस यह भी था नंद कुमार का केस, दूसरा केस था बनारस के राजा चेत सिंह का केस। बनारस के राजा चेत सिंह को ये सत्ता से हटा करके बनारस को कंपनी मिला लिया था। और तीसरा केस था इसके खिलाफ, तीसरा केस अवध की बेगमों का केस। अवध की बेगमें बड़ी धनवान थीं, अवध माने लखनऊ। अवध की बेगमें इतनी धनवान थीं कि अवध की बेगमों से इसने गलत तरीके से खूब पैसा अर्न किया था। तो तीन तीन केसेस की वजह से वारेन हेस्टिंग्स पर इंपीचमेंट चला था। अवध की बेगमों का केस, नंद कुमार का केस और तीसरा केस था बनारस के राजा चेत सिंह का केस। इन तीन केसेस की वजह से बुर्के, जो कि वहां का पार्लियामेंटेरियन था, इसने वारेन हेस्टिंग के अगेंस्ट हाउस ऑफ कॉमन्स में इंपीचमेंट लाया था। तो चलिए आपको ये सारी बातें बता दिए, लेकिन याद रखिएगा चार सदस्य, ये चारों सदस्य बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट किया था। और सुप्रीम कोर्ट का कार्य क्षेत्र क्या है, यह भी बड़ी समस्या थी बच्चों। रेगुलेटिंग एक्ट में कमियां जो थी उसको दूर करने के लिए 1781 में एक एक्ट आया था, reform act against regulating act. Regulating act में कमियों को दूर करने के लिए, रेगुलेटिंग एक्ट की कमियां हटाने के लिए एक सुधार कानून जिसे सत्रह सौ चौरासी में 1784 के पिट्स इंडिया एक्ट में, पिट्स इंडिया एक्ट इसमें लागू किया गया था। पिट्स इंडिया एक्ट लागू किया। अब आप जानते हैं पिट्स इंडिया एक्ट जो था, ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर थे Pitt's, British prime minister Pitt's के अंडर में ये पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी में आया, जिसमें रेगुलेटिंग एक्ट में किए गए इन रिफॉर्म्स को लागू किया गया, इंप्लीमेंट किया गया। अब देखिए रेगुलेटिंग एक्ट में कमियां क्या थी हमने आपको बता दिया। एक कमी तो ये थी कि चार सदस्य थे, चार में अगर तीन सदस्य एक तरफ हो जाएं तो वारेन हेस्टिंग कोई काम नहीं कर सकता था, क्योंकि वारेन हेस्टिंग की मेजोरिटी नहीं होगा। तो आगे चलकर इस रिफॉर्म के द्वारा चार के स्थान पर तीन सदस्य कर दिया और कहा गया कि अगर एक सदस्य गवर्नर-जनरल अपने अपनी ओर कर ले, दो दो कॉमन हो जाएगा। अच्छा, कॉमन कंडीशन में क्या होगा कि गवर्नर-जनरल काम कर सकता था। मान लीजिए दो दो से टाई हो गया तो उस सिचुएशन में बंगाल का गवर्नर-जनरल काम कर सकता था। तो ये कमी तो ये दूर किया गया, चार के स्थान पर तीन सदस्य अपॉइंट कर दिए गए। दूसरी कमी 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा सुप्रीम कोर्ट वाला था बच्चों। अब सुप्रीम कोर्ट वाले में क्या हुआ जानते हैं? सुप्रीम कोर्ट वाले में कहा गया कि ये ये काम सुप्रीम कोर्ट का है, ये ये काम वारेन हेस्टिंग का है, गवर्नर-जनरल का है। यानी कुल मिला के इस रिफॉर्म्स एक्ट के द्वारा सुप्रीम कोर्ट और गवर्नर-जनरल के, सुप्रीम कोर्ट और गवर्नर-जनरल के मध्य में क्षेत्राधिकार को अलग किया गया था। सो आई थिंक कि आपको ये बातें समझ में आ रही होंगी, क्योंकि बच्चों ये बातें बहुत सारी हैं, हम आपको बहुत सारी बातें बता रहे हैं और इतनी बातें अगर आप ध्यान रखेंगे, थोड़ा सा बार-बार इसको पढ़ेंगे, सुनेंगे, तो बहुत सारी बातें आपको याद हो जाएंगी। चलिए आगे की तरफ चलते हैं। अब देखिए वारेन हेस्टिंग के शासनकाल में और तमाम बातें हैं जो हम आपको बताते हैं। वारेन हेस्टिंग के शासनकाल में एक बात यह था कि रोहिल्ला सरदार हाफिज रहमत खान, अवध के नवाब, इन दोनों में एक समझौता हुआ था। ध्यान दीजिएगा, रोहिल्ला सरदार हाफिज रहमत खान अवध के नवाब के मध्य में यह समझौता हुआ था कि यदि मराठे रोहिल्ला सरदार के किंगडम पर हमला करेंगे तो अवध का नवाब उसको सैनिक सहायता देगा। जब जब अवध के नवाब की सैनिक सहायता मिलेगी तब तब अवध के नवाब को हाफिज रहमत खान कुछ पैसा देगा। एक बार ऐसा हुआ, सत्रह सौ सैंतीस, सत्रह सौ चौहत्तर, तिहत्तर चौहत्तर की बात थी, सत्रह सौ चौहत्तर की बात थी। मराठा फोर्सेस रोहेलखंड क्षेत्र पर हमला किया। मराठा फोर्सेस रोहेलखंड पर अटैक किया, लेकिन रोहेलखंड पर हमला करने के बाद रोहिल्ला सरदार हाफिज रहमत खान ने अवध के नवाब से मदद मांगी। अवध की फोर्सेस, अवध की फोर्सेस गई मदद के लिए, लेकिन जैसे ही अवध की फोर्सेस मराठा सेना ने देखा, वैसे ही रोहिल्ला सरदार के एरिया से मराठा सेना वापस चली गई। अब इस बात को लेकर अवध के नवाब ने हाफिज रहमत खान से पैसा मांगा कि भाई मुझे 40 लाख रुपया दो, जो कंप्रोमाइज हुआ था। हाफिज रहमत खान ने कहा लड़ाई तो हुआ नहीं तो हम पैसा क्यों दे, देने से मना कर दिया। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी से और अवध के नवाब से एक समझौता हो गया।
ब्रिटिश कंपनी और अवध के नवाब के बीच में एक समझौता हुआ था कि भाई जब जब हम ब्रिटिश कंपनी की सेना ले आएंगे तब तब हम ब्रिटिश कंपनी को 40 लाख रुपया देंगे। अब हुआ क्या कि हाफिज रहमत खान ने पैसा नहीं दिया और यह सेना जो लेके गया था अवध के नवाब ने, वह सेना ब्रिटिश कंपनी की सेना थी। अब ब्रिटिश कंपनी की सेना लेकर के रोहिल्ला सरदार पर हमला कर दिया। बच्चों, रोहिल्ला सरदार हार गया, हाफिज रहमत खान हार गया था। रोहिल्ला सरदार हाफिज रहमत खान हार गया और इसके बाद रोहिल्ला सरदार के एरिया को अवध के नवाब ने अपने अंडर में कर लिया था। तो इस तरह की भी लड़ाइयां चलती थी छिटपुट। ऐसे ही बनारस पहले अवध के नवाब के अंडर में था, लेकिन वारेन हेस्टिंग्स ने अवध के नवाब से बनारस ले लिया था, अपने अधीन कर लिया था, जबरदस्ती उसको हड़प लिया था। बनारस का राजा चेत सिंह था, उसको सत्ता से हटा दिया था। वारेन हेस्टिंग्स ने बनारस के राजा पर इतना दबाव डाल रहा था कि सेना मांग रहा था, पैसे मांग रहा था, और चेत सिंह बनारस के राजा कंपनी की डिमांड को पूरा नहीं कर पा रहा था। तो 1775 में वारेन हेस्टिंग्स ने बनारस के राजा चेत सिंह को हटा दिया, बनारस को कंपनी में मिला लिया। और बनारस को कंपनी में शामिल करना यह गलत था, क्योंकि बनारस इतना स्ट्रांग नहीं था जो कंपनी को चैलेंज कर सकता, और बनारस एक बफर स्टेट टाइप का था, यानी उससे कोई खतरा नहीं था, वह तटस्थ राज्य था, अवध के अवध के अधीन अधीन राज्य था। तो ऐसे ऐसे काम किया है। आपको एक बात और बताते हैं, वारेन हेस्टिंग्स ने क्या किया, आ, कड़ा मानिकपुर जो पहले मुगल किंग को दिया था, कड़ा मानिकपुर पहले मुगल एम्परर शाह आलम सेकंड को दिया था, अब मुगल किंग शाह आलम सेकंड से वापस ले लिया, उसे अवध के नवाब को 50 लाख रुपए में लौटा दिया। 50 लाख रुपीस के बदले में अवध के नवाब को कड़ा मानिकपुर दे दिया था। और बनारस वाला जो था वह अवध के नवाब से लेकर कंपनी अपने अंडर में कर लिया था। तो ये तमाम समस्याएं थी बच्चों, लेकिन आइए चलते हैं आगे की तरफ और आपको बताते हैं कि अब 1775 से 1782 की बात है ये, 1775 से लेकर 1782 की बात है। The first Anglo Maratha war, प्रथम आंग्ला मराठा वॉर। बच्चों ये बेहद इंपॉर्टेंट है। बिटवीन किसके बीच में हुआ था? मराठा कॉन्फेडरेसी and British East India Company के मध्य में यह युद्ध लड़ा गया था। तो बच्चों देखिए 1775 से बयासी के बीच में फर्स्ट एंग्लो मराठा वार लड़ा गया था। मराठे अब बड़े स्ट्रांग हो चुके थे। पानीपत की पहली लड़ाई 1761 में आपको बताए थे। उस लड़ाई में मराठा बुरी तरह से हार गए थे, मराठे बिल्कुल टूट गए थे। लेकिन नाना फडणीस और महदजी सिंधिया के प्रयास के बाद पेशवा माधवराव फर्स्ट के नेतृत्व में काफी स्ट्रांग हो गया था। लेकिन नाना फडणीस ऐसे सबसे सीनियर मोस्ट नेता थे जो बचे थे मराठों में। बाकी जितने सीनियर मोस्ट नेता थे मोस्टली एक्सपायर हो चुके थे। तो महदजी सिंधिया नाना फडणीस को मराठा किंगडम से को फिर से अपनी क्लाइमेक्स पर ले जाने के लिए उत्तरदायी हैं। अब देखिए यहाँ लड़ाई का रीजन क्या था वो आपको बताते हैं। हुआ क्या कि 1773 में, 1772 में पेशवा माधवराव फर्स्ट का देहांत हो गया। पेशवा माधवराव फर्स्ट का देहांत 1772 में हो गया। पेशवा माधवराव फर्स्ट के भाई नारायण राव पेशवा बन गए। लेकिन 1773 में नारायण राव के चाचा रघुनाथ राव ने पेशवा नारायण राव की हत्या करके खुद को पेशवा डिक्लेयर कर दिया और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी से सपोर्ट ले लिया। रघुनाथ राव ब्रिटिश कंपनी के पास चले गए, ब्रिटिश कंपनी की अधीनता में चले गए। लेकिन पेशवा नारायण राव की हत्या के बाद उनकी विधवा गंगूबाई से एक बेटा पैदा हुआ। नारायण राव की विधवा कुछ ही दिन के बाद, क्योंकि वह प्रेग्नेंट थी, नारायण राव की हत्या हो गई 1773 में। 1773 में ही उनकी विधवा गंगूबाई से एक बच्चा पैदा हुआ जिसको सवाई माधवराव कहते हैं या उसको माधवराव सेकेंड भी कहते हैं। अब देखिए जब वो बच्चा पैदा हो गया तो नाना फडणीस प्लस 11 अन्य मराठा दरबारियों ने, जिनको 12 भाई कहते थे, 12 ब्रदर कहते थे, वे 12 भाई इकट्ठा हो गए और newly born child Sawai Madhavrao या माधवराव सेकेंड को पेशवा स्वीकार कर लिया। समझ रहे हैं, रघुनाथ राव को पेशवा नहीं माना। इस बात से रघुनाथ राव, जिसने नारायण राव की हत्या किया था, वह ब्रिटिश कंपनी के बंबई के गवर्नर के पास चला गया। 1775 में रघुनाथ राव ने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी से सूरत की संधि कर लिया था, ट्रीटी ऑफ सूरत।
रघुनाथ राव और कंपनी बंबई के गवर्नर के बीच जो संधि हुआ सूरत की संधि के द्वारा ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी यानी बंबई के गवर्नर ने रघुनाथ राव को पेशवा मान लिया और पेशवा के अंडर में सालेसेट बेसिन ब्रिटिश कंपनी के नियंत्रण में ले लिया। पेशवा बनने के बदले में रघुनाथ राव ने सालेसेट बेसिन ब्रिटिश कंपनी को दे दिया। अब इस बात से वारेन हेस्टिंग्स सहमत नहीं हुआ, उसकी काउंसिल सहमत नहीं हुई। वारेन हेस्टिंग्स ने उपटन नामक एक अधिकारी को पुणे भेजा और पुणे में बारह भाई जिनके इंचार्ज थे नाना फडनिस। नाना फडनिस ने पेशवा सवाई माधवराव या माधवराव सेकेंड के तरफ से नाना फडनिस ने 1776 में पुरंदर की संधि कर लिया। पुरंदर की संधि के द्वारा ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बंगाल के गवर्नर ने पेशवा माधवराव सेकेंड को मान लिया, यानी जो न्यूली बॉर्न चाइल्ड था उसको मान लिया। सालेसेट बेसिन पर ब्रिटिश कंपनी का कब्जा रह गया। रघुनाथ राव को पेंशन दिलवा दिया। लेकिन जब दोनों संधियाँ इंग्लैंड पहुँची तो ब्रिटिश कंपनी के डायरेक्टरों ने इंग्लैंड में सूरत की संधि को सही मान लिया, पुरंदर की संधि को गलत साबित कर दिया गया। इसलिए सूरत की संधि के द्वारा नाना फडनिस नाना फडनिस और उनके द्वारा सपोर्टेड पेशवा माधवराव सेकेंड को एक्सेप्ट नहीं किया कंपनी ने। बंगाल के गवर्नर को भी ब्रिटिश कंपनी के डायरेक्टरों के आदेश का पालन करना पड़ा, रघुनाथ राव का सपोर्ट करना पड़ा। लेकिन नाना फडनिस प्लस ग्यारह भाई किसी भी कंडीशन में रघुनाथ राव को पेशवा मानने को तैयार नहीं हुए और इस बात को लेकर 1776 से 1776 से एंग्लो मराठा वॉर स्टार्ट हो गया था। बच्चों, इस लड़ाई में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को वड़गांव की लड़ाई में, वड़गांव 1779 में वड़गांव की लड़ाई में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी बुरी तरह से हार गई थी और वड़गांव की संधि भी कर लिया था। 1779 में वड़गांव की संधि के द्वारा पेशवा मानने को तैयार हो गए। किसको मानने को तैयार हो गए? माधव सेकेंड को। लेकिन बाद में वारेन हेस्टिंग्स ने क्या किया, अपनी एक सेना जबरदस्त तरीके से मध्य प्रदेश में सिंधिया पर हमला करवा दिया। बच्चों, आपको बताएँ, सिंधिया और उधर होलकर, ये लोग थोड़ा बहुत कंपनी के लोग कुछ हद तक सफलता पाई, लेकिन मराठे डोमिनेटेड थे। मराठों ने जबरदस्त तरीके से रिकैप किया और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को कई छोटी-छोटी लड़ाइयों में हराया। अंत में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी 1782 में सालबाई की संधि कर लिया था। अब देखिए सालबाई की संधि के द्वारा ब्रिटिश कंपनी ने माधवराव सेकंड को पेशवा एक्सेप्ट कर लिया, रघुनाथ राव को पेंशन दे दिया तीन लाख सालाना, रघुनाथ राव को तीन लाख सालाना पेंशन दे दिया, सालेसेट बेसिन ब्रिटिश कंपनी को मिल गया। यानी कुल मिला के फर्स्ट एंग्लो मराठा वार में मराठे डोमिनेटेड थे और सालबाई की संधि के द्वारा, सालबाई की संधि के द्वारा ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने, सालबाई की संधि के द्वारा ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने मराठों की बातों को एक्सेप्ट कर लिया। तो इस तरह से आंग्ला मराठा युद्ध काफी लंबे समय तक चला था। ठीक है बच्चों, तो आई थिंक आपको ये बातें आज वाली समझ में आई होंगी।